दोस्तों, yes bank की बात करें, स्टॉक के अंदर आज हमने पॉजिटिव क्लोजिंग देखी है। तेजी बड़ी नहीं है, लगभग एक परसेंट के आसपास की तेजी है, लेकिन गिरावट थम चुकी है और फिर से एक नई तेजी की शुरुआत हो सकती है। अब हमारे सामने बजट आने वाला है कल, इसके पहले कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बैंकिंग सेक्टर को क्या फायदा हो सकता है इस बजट से, और yes bank की जो प्रॉब्लम है सबसे बड़ी और जो 81 बॉन्ड्स का मामला है, क्या इसके बाद में भी yes bank के अंदर हमें कुछ पॉजिटिव संभावना देखने को मिल सकती है? क्या इस समय हमें yes bank में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? वैसे अगर आप देखें तो yes bank ने इस बार जो रिजल्ट दिया उसमें प्रॉफिट में कमी आई थी और इसके पीछे वजह थी हैवी प्रोविजन, लेकिन फिर भी yes bank की सेहत में काफ़ी ज़्यादा सुधार हो चुका है क्योंकि उसका एनपीए सारा खत्म हो चुका है और एक बड़ा इन्वेस्टमेंट भी मिला है एडवेंट और कार्यालय की तरफ से। तो क्या इस समय गिरावट का फ़ायदा उठा के हमें निवेश करना चाहिए? क्योंकि ये मौका है, वैसे ऐसी संभावना नहीं थी लेकिन फिर भी स्टॉक 17 के आसपास आया, तो क्या इस मौके का फ़ायदा उठा के निवेश करना चाहिए? तो बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। आज काफ़ी बड़ी डील हुई है, वॉल्यूम ज़बरदस्त है और बड़े फंड हाउस ने जम के खरीदारी भी की है, तो क्या तेज़ी बनेगी? तो इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो आज 59,549 के स्तर पे 49 पॉइंट की तेजी के साथ में क्लोजिंग दी, यानी 50 पॉइंट की तेजी थी, लगभग फ्लैट क्लोजिंग देखी हमने। लेकिन आज हमने काफ़ी उठापटक देखी है। आप देख सकते हो कि निचले लेवल से करीब हमने देखा है कि 300 पॉइंट की तेजी भी थी और वापस गिरावट में लगभग 400 पॉइंट की गिरावट भी देखी है, यानी पूरी तरह से आज बाजार वॉलेटाइल था। यहाँ पे एक अच्छी जो खबर निकल कर आई है कि पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन से जहाँ पे निफ्टी नेक्स्ट 50 की पिटाई हो रही थी, आज निफ्टी नेक्स्ट 50 ने कमाल किया है, 1% के ऊपर की तेजी बताई है, जबकि निफ्टी 50 और निफ्टी 100 में बिल्कुल तेजी नहीं थी, लगभग मामूली सी एक ग्रीन के लिए खाली क्लोजिंग है। यानी आज बाजार में निफ्टी नेक्स्ट 50 ने ही दौड़ लगाई है और बाजार के जो विनर बना है वो है Nifty small cap. Small cap में आज ज़बरदस्त तेजी बनी है, लगभग ढाई परसेंट के आसपास की शानदार तेजी। तो आज स्मॉल कैप दौड़ा है, लोगों ने यहाँ पे खरीदारी की है और मिड कैप में भी लगभग 1 से लेके 2% के आसपास की खरीदारी देखने को मिली है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि आज छोटे शेयरों ने दौड़ लगाई जोरदार। यहाँ पे देख सकते हो कि आज बाजार का जो विनर है सेक्टर इंडेक्स की बात करें तो वो पीएसयू बैंक है, 4.28% की ज़बरदस्त तेजी के साथ में आज कमाल किया है। और आप देख सकते हो कि निफ्टी मीडिया भी अच्छा दौड़ा है, 2.37% की तेजी है। मेटल भी लगभग डेढ़ परसेंट की शानदार तेजी थी और यहाँ पे देख सकते हो कि ऑटो इंडेक्स में भी हमने लगभग 2% की तेजी देखी है। लेकिन इतनी बड़ी तेजी के बीच में भी आज IT index में हमने गिरावट देखी है 1.18% की और फार्मा में भी लगभग 1% की गिरावट थी। तो ये दो इंडेक्स थे जिसमें गिरावट हुई, बाकी ओवरऑल इंडेक्स काफ़ी अच्छे रहे और काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया है।
yes bank की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 17.10 पर हुई, यानी जो कल की क्लोजिंग थी वहीं पर शुरुआत हुई और जो लो बनाए इंट्राडे का वो 16.75 का, यानी स्टॉक काफ़ी नीचे भी गया। हाई है वो 17.60 का है और अंत में क्लोजिंग 17.25 पर रही, जहाँ पे 0.88 परसेंट की हमें तेज़ी देखने को मिली। तो ये तो आप देख ही सकते हो कि ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग भी हुई है और इस वजह से स्टॉक थोड़ा सा दबता हुआ दिखाई दिया। वॉल्यूम में अच्छी खासी बढ़ोतरी है। पिछले एक महीने पहले इसका 24 करोड़ का वॉल्यूम था, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 20 करोड़ का वॉल्यूम था, 5 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और कल 24 करोड़ का वॉल्यूम था, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और आज लगभग 19 करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो अच्छे वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में आज भी yes bank नंबर वन था और नंबर दो पे सुजलॉन है, जिसने कमाल किया है, दस परसेंट की ज़बरदस्त तेजी बताई है। अब यहाँ पे देख सकते हो एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। yes bank ने एक्सचेंज को जानकारी दी है कि उन्होंने कल दो बड़े इन्वेस्टर के साथ में अपनी मीटिंग की है, जिसमें आप देख सकते हो सिटाडेल एशिया लिमिटेड और अमानसा कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड, ये दो कंपनी है जिनके साथ में इन्होंने मीटिंग रखी है। तो आप देख सकते हो कि इस समय yes bank लगातार बहुत सारे नए डिसीजन ले रहे हैं और ऐसे में इस इन्वेस्टर के साथ में मीटिंग का है कुछ मायने है, वो आने वाले समय देखने को मिल सकता है। लेकिन yes bank अपने सारे के सारे रास्ते तलाश के रख रहे हैं, आने वाले समय में yes bank को कोई प्रॉब्लम ना हो उसके रास्ते पहले से ही बनाए जा रहे हैं। तो जैसे कि 81 बॉन्ड्स का मामला है, हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट में भी यही जो फैसला मुंबई हाई कोर्ट का अगर बहाल कर दिया जाए तो एक बड़ी रकम चुकानी पड़ सकती है और इसीलिए yes bank ने उसके लिए भी रास्ते तलाशने शुरू कर दिए। वैसे yes bank का कहना है कि अगर सुप्रीम कोर्ट में भी हमारे फेवर में फैसला नहीं आता तो भी हम उसके लिए तैयार हैं, उससे yes bank को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, यानी उन्होंने अपने लिए सारे रास्ते ढूंढ के लिए। वैसे सुप्रीम कोर्ट में yes bank की ही जीत होगी, क्योंकि ऑलरेडी जितने बॉन्ड्स बेचे गए उस बॉन्ड्स के अंदर वो सारे नियम है कि एक बार अगर बैंक को प्रॉब्लम होगी, लॉस में जाएगी बैंक, तो वो रकम नहीं मिलेगी और इसी मुद्दे पे yes bank वापस जीत के आएगी सुप्रीम कोर्ट में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सिर्फ इसमें जो एक जीतने का पॉइंट था मुंबई हाई कोर्ट में वो यही था कि उनको मिसगाइड करके ये बॉन्ड्स बेचे गए, उनको सुपर फिक्स एफडी के नाम से बेचा है। तो ऐसा नहीं होता है, आपने साइन किया और जो डॉक्यूमेंट के अंदर लिखा है वही मान्य होगा। तो ऐसे में चाहे मुंह से कुछ भी बोले, आपने जो डॉक्यूमेंट में साइन किया जिसमें डॉक्यूमेंट के अंदर जो लिखा वही माना जाएगा। और जब डॉक्यूमेंट में लिखा गया है कि जब बैंक को कुछ भी मुसीबत होगी उस समय इनकी जो वैल्यू जीरो कर दी जाएगी, तो बिल्कुल हो सकता है तो सुप्रीम कोर्ट में ये केस नहीं टिकेगा और यहाँ पे yes bank के लिए प्रॉब्लम नहीं होगी। वैसे देखें तो yes bank के स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुई इस न्यूज़ के बाद में, और दूसरी तरफ थोड़ा सा रिजल्ट में इस बार कमी रही प्रोविजन की वजह से, तो स्टॉक नीचे काफ़ी आया है। अब आप देख सकते हो कुछ ब्रोकरेज हाउस है जो फिर से एक्टिव हो चुके हैं, उनको लगने लगा कि स्टॉक को फिर से इलेवन ट्वेल्व रुपीज़ के आसपास लाया जा सकता है, तो वो फिर से ऐसे सेल के टारगेट देने शुरू हो चुके हैं। लेकिन बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस है जो इस समय बुलिश है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज इसको लेकर काफ़ी बुलिश है, उनको लग रहा है कि भले ही शॉर्ट टर्म में थोड़ा दबाव देखने को मिले, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक फिर से दौड़ता हुआ दिखाई देगा। अब यहाँ पे देख सकते हो बजट हमारा आने वाला है और इस बजट में केंद्र सरकार बैंकिंग सेक्टर के लिए काफ़ी बड़े ऐलान, ऐलान इस समय करते हुए दिखाई देगा।
सरकार डिजिटल बैंकिंग को जोर दे रही है और आने वाले समय में देश में 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट और खोले जाएंगे। यानी सरकार का जो फोकस है इस बार डिजिटल बैंकिंग पे, और yes bank तो ऑलरेडी डिजिटल बैंकिंग में दूसरी बैंकों से काफ़ी ऊपर है, काफ़ी ज़बरदस्त यूनिक टेक्नोलॉजी और इसी के दम पे इनको एक मौका मिला जब नई हमारी डिजिटल करेंसी लॉन्च हुई। उस डिजिटल करेंसी में आप देखें तो चार बड़ी बैंकों के साथ में yes bank को आरबीआई ने जोड़ा। इससे एक साबित हो जाती बात की इनके पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है और ये डिजिटल बैंकिंग में बहुत तेज़ी से आगे जा सकते हैं। इस बजट में जो सबसे बड़ा अनाउंसमेंट होगा कि करीब 1.5 लाख जो डाकघर है इंडिया के अलग अलग छोटे छोटे गाँवों में, उनको कोर बैंकिंग के दायरे में लाया जाएगा, यानी उनको बैंकों से जोड़ा जाएगा। अब सारी की सारी पोस्ट ऑफिस के अंदर वही गतिविधियां होगी जो बैंकों में होती है, यानी बैंकों का सारा का सारा कामकाज डाकघर के माध्यम से हो पाएगा और इसके लिए जरूरी है कि उनको बैंकों के साथ जोड़ा जाएगा और ऐसे में बैंकों का कारोबार बढ़ेगा, एक नए कस्टमर उनको मिलने वाले। यानी आज तक देखें तो छोटे छोटे गाँवों में बैंकों की पहुंच नहीं है, ऐसे में डाकघर के माध्यम से इनका कारोबार बढ़ेगा तो बैंकों के अंदर आप देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा नकदी आएगी। छोटे छोटे गाँव में लोग हैं जो बचत करते हैं वो पोस्ट ऑफिस में करते हैं और ये सीधा इसका फ़ायदा इन बैंकों को मिलने वाला है। तो कुल मिला के ये जो डिसीजन लिया है इस वजह से आने वाले समय में बैंकिंग सेक्टर को काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है। इसके अलावा नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग और एटीएम के ऊपर भी सरकार इसमें काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है। तो कुल मिला के इसका फ़ायदा बैंकिंग सेक्टर को मिलने वाला है। दूसरी तरफ देखें तो यहाँ पे एमएसएमईज को इस बार बड़ी राहत दी गई है। जो emergency credit line guarantee scheme है उसकी डेडलाइन को बढ़ा दिया है और क्रेडिट लाइन स्कीम जो है उसकी अवधि को भी बढ़ा के मार्च 2023 तक कर दिया गया है। तो ऐसे में आप देख सकते हो लोन लेने वाले एसएमएस और एमएसएमई यहाँ पे आएंगे बैंकों की तरफ, तो बैंकों का बिजनेस बढ़ने की संभावना तो बनेगी। और ऐसे में अब देखें तो ये बजट में जो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर खास ध्यान दिया जा रहा है, रेलवे प्रोजेक्ट के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है, तो इसका सीधा फायदा रेलवे के इन जितने प्रोजेक्ट के हिसाब से देखें तो बैंकों को होगा और इसका फ़ायदा yes bank को भी मिलता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि yes bank इस समय उभरती हुई बैंक है। आज की अगर डील की बात करें तो काफ़ी बड़ी डील हुई है जिसमें खरीदारी भी काफ़ी ज़्यादा, कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी हुई है। आप देख सकते हो सुबह बाजार खुलते ही नौ बजकर सोलह मिनट पर सेवनटीन की प्राइस से सेवनटीन लाख सिक्सटी थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर अड़तीस मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट एट जीरो की प्राइस से eighteen lakh thirty one thousand शेयरों की एक और बिकवाली हुई। लेकिन उसके बाद नौ बजकर अड़तालीस मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट एट फाइव की प्राइस से twenty five lakh ninety thousand शेयरों की बड़ी खरीदारी हुई। फिर उसके बाद दस बजकर चौदह मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट एट फाइव की प्राइस से eighteen lakh thirty two thousand शेयरों की फिर से एक बिकवाली हुई। उसके बाद दस बजकर पंद्रह मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से twenty six lakh eighty one thousand शेयरों की एक और खरीदारी हुई। तो फिर दस बजकर सत्ताईस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट वन फाइव की प्राइस से थर्टी लाख शेयरों की एक बड़ी खरीदारी हुई। फिर एक बजकर छत्तीस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट फाइव फाइव की प्राइस से twenty three lakh eighty thousand शेयरों की एक और खरीदारी हुई। उसके बाद दो बजकर उनतीस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट थ्री जीरो की प्राइस से करीब twenty seven lakh four thousand शेयरों की एक और खरीदारी हुई। तो ये तो आप देख सकते हो कि बिकवाली हुई है, लेकिन खरीदारी भी काफ़ी बड़ी ज़्यादा हुई है, यानी आज बिकवाली से ज़्यादा बड़े फंड हाउस की खरीदारी है और ये इशारा करिए कि जल्द यहाँ पे फिर से एक पॉजिटिव माहौल बन सकता है। काफ़ी लोग हैं जो कहते हैं कि स्टॉक अब धीरे धीरे नीचे चला जाएगा, इसमें गिरावट होगी, ये ऐसा होता नहीं है। आप समझ सकते हो जिस तरह से बड़े फंड हाउस की खरीदारी से स्टॉक ऊपर जा सकता है। और आप उदाहरण के लिए सुजलोन को देख सकते हो, एक ही दिन में जो लगातार गिरा था आज दस परसेंट की तेजी दिखाई है। तो ऐसे ही yes bank का स्टॉक भी है और ये एफ आई की पसंद है, तो बिल्कुल यहाँ पे तेजी का दौर शुरू होगा। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का है तो yes bank में यही खरीदारी का मौका है। यहाँ पे आपके लॉस की संभावना काफ़ी कम हो गई, अब नीचे जाने की संभावना कम है, ऊपर जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में बिना डरे इस समय इन्वेस्टमेंट आपको करना चाहिए। कम से कम दो से तीन साल के लिए स्टॉक को होल्ड करना है, ये आराम से आपको थ्री डिजिट में जाता हुआ दिखाई देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.